श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हों? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दर्शकों, आज बुधवार का दिन है। जैसा कि आपको पता है, आज एक मार्च महीने का पहला बुधवार पड़ रहा है। दर्शकों, इस बुधवार आप सभी को शाम के समय, संध्या के समय एक छोटा सा उपाय पूज्य गुरुदेव की shivmahapuran कथा से बताया हुआ अवश्य करना है। दर्शकों, ये दिव्य अचूक उपाय आप सभी को करना है और इस उपाय को करने से आपके घर में जो भी नकारात्मक एनर्जी होगी वो दूर होगी। क्योंकि दर्शकों, घर में जब नकारात्मक एनर्जी हद से ज़्यादा हो जाती है तो उसकी वजह से घर में कलह होने लगता है, घर में सुख समृद्धि नहीं रहती है, आपका कोई कार्य नहीं बनता है और घर में हमेशा लड़ाई झगड़ा होता रहता है। ऐसे में घर में बिल्कुल भी सुख समृद्धि और घर की प्रगति नहीं होती है और घर में मानसिकता सभी लोगों की समाप्त हो जाती है। तो ऐसे में आज हम आप लोगों को ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे आप बुधवार, गुरुवार और मंगलवार, इन तीन वारों को अवश्य कर सकते हैं। उन और इन तीन वारों का आप इस उपाय को करते हैं तो आपको इसका उपाय लाभ भी तुरंत मिलेगा। दर्शकों, किस प्रकार से, किस तरह से पूज्य गुरुदेव की shivmahapuran कथा से बताया हुआ इस दिव्य और अचूक उपाय को करना है, संपूर्ण जानकारी आप सभी दर्शकों को इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिख दीजिएगा और हो सके तो अपने मित्र बंधुओं तक इस छोटी सी जानकारी को, इस छोटे से उपाय को शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, आज बुधवार का दिन है और जैसा कि आप सभी को पता है, बुधवार का दिन गणपति बाबा यानी कि भगवान श्री गणेश जी को समर्पित होता है। ऐसे में दोस्तों, बुधवार के दिन कुछ विशेष उपायों को करने से विशेष फल की प्राप्ति भी होती है। ऐसे में आज की शाम आप लोगों को इस जगह पर यह एक छोटी सी चीज़ रख देनी है। दोस्तों, आज की शाम बुधवार की संध्या के समय आप लोगों को आज की शाम एक फिटकरी का टुकड़ा लेना है। फिटकरी का टुकड़ा आप सभी को पता है कि बड़ा ही करामाती होता है, अपने आसपास किसी भी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी को नहीं भटकने देता है। तो ऐसे में आज की शाम आप एक फिटकरी का टुकड़ा लें और उसके बाद में उस फिटकरी के टुकड़े पर आप दो टुकड़े कर लें। दोनों टुकड़ों को आप दो हरे कपड़ों में लपेट लें और दो पोटली बना लें। एक पोटली को आप अपने घर के चौखट जो है, जहाँ पर प्रवेश है, जहाँ पर आपके घर के सभी उपस्थित लोग प्रवेश करते हैं, उस जगह पर मुख्य द्वार पर आप टांग दें। और उसके बाद में जो एक पोटली है, उस पोटली को आप अपने घर के बाथरूम में रख दें या फिर किसी सुरक्षित जगह पर उसे रख दें। दोस्तों, कहते हैं कि घर में जो नेगेटिव एनर्जी है वो सबसे ज़्यादा बाथरूम में यानी कि गंदी जगहों पर पाई जाती हैं, जहाँ पर आप ज़्यादा कचरा फैलाते हो वहाँ पर पाई जाती हैं। यानी कि जो गंदी और बुरी शक्ति हैं, ये बुरी और गंदी जगहों पर ही ज़्यादा वास करती हैं। तो ऐसे में अगर आप उस जगह रखोगे तो इन्हें आपके घर में कहीं स्थान नहीं मिलेगा। और मुख्य द्वार पर अगर फिटकरी आप टांगोगे तो इससे आपके घर में किसी भी प्रकार की नेगेटिव एनर्जी निवास नहीं करेगी। ऐसे में दर्शकों, आज की शाम इस कार्य को करना बड़ा ही बेहद लाभकारी माना गया है। हमने आप लोगों का समय ज़्यादा व्यर्थ ना करते हुए मात्र दो से तीन मिनट की वीडियो में आप सभी को पूरी जानकारी दी है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।